हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कुकिंग फूड बेदिसमिता में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ, न समोसा, न कचोड़ी और ना ही पकोड़े, आज हम बच्चे हुए ब्रेड से बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी नास्ता, आपने आवाज तो सुनी ली कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सौप्ट, जब एक बार आप इस नास्ते को बना कर खा लेंगे ना, तो जान बूज कर रोज ब्रेड बचाएंगे, तो ये मेरे पास पांच ब्रेड बचे हुई रखे थे, तो मैंने कहा चलो इसका नास्ता बनाया जाए, तो मैं पहले भी इसका नास्ता बना चुकी हूँ, मेरे हाँ सभी को बहुत ही पसंद आया था, तो मैंने सोचा चलो अपने ब्यूवर्स के साथ भी शेयर करते हैं, अब जो ब्रेड रखे थे, उसको इस तरह से तोड़ कर हम मिक्सी के जार में डाल अब आपको इसका पाउडर बना कर दिखाते हैं, और ये देखिए ब्रेड का पाउडर बना कर हम ले आए हैं, इस तरह का हमें इसका पाउडर बना लेना है, अभी हम इसको साइड में रखते हैं, और इधर मैंने दो आलू ले लिए हैं, तो ये उबले हुए आलू हैं, इ हमने इसके लिए ठंडे आलू का इस्तेमाल किया है तो आलू जब ठंडे हो जाएं तभी हम उसका इस्तेमाल करेंगे नहीं तो नमक डालने से गर्मालू ढीले हो जाते हैं अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्यास डालेंगे अगर आप लोग प्यास नहीं खाते हैं तो प्या इसमें डाल सकते हैं, दो से तीन इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, साथ ही इसमें थोड़ा सा नीवू का रज डालेंगे, नीवू का रज डालने से ये बहुत ही तेस्टी बनता है, एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डाल है साथ ही इसमें एक चमच चाट मसाला डालेंगे आपके पास अगर चाट मसाला नहीं है तो आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है स्वादा नुसार इसमें नमक डालेंगे आप अपनी पसंद के कुछ और भी मसाले इसमें डाल सकते हैं और अब इसमें बारी कटी हुई धनिया पत्ती डाल दी है और इन सारी चीज़ों को अब हमें मिक्स कर लेना है ये आलू मसाला बहुत ही चटपटा बनकर तयार होगा अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो कम मिर्च का इस्तेमाल करिएगा और इनको काफी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है आप अपनी पसंद की और भी सबजियों का इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे ये नास्ता बहुत ही हैल्ली बनेगा अब जो ब्रेट क्रम्स करके रखाता ना हमने उसका आधा हिस्सा हम इसमें डाल लेंगे और आधा भी हम बचा कर रखेंगे इसका हम बाद में इस्तेमाल करेंगे और ब्रेट क्रम्स आलू को मिक्स कर लेते हैं जग तक कि ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए और इस तरह से हमने आलू और ब्रैट को काफी अच्छे से मिक्स कर लिया है सारी चीजें बहुत ही अच्छे से घुल मिल चुकी है अब इस मिक्षर में अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए इसके लिए दो चम्मच कॉर्ण फ्लोर डाला है तो अगर आपके पास कॉर्ण फ्लोर नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच अरारोट डाल सकते हैं या दो चम्मच ही आप इसमें चावल का आटा डाल देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट इसका मिक्षर बनकर तयार हो जाएगा और अब इसको भी आलों के साथ मिक्स कर लेंगे और देखिए कितना अच्छे से डो बनकर तयार हो चुका है अभी हम इसको साइड में रखेंगे और एक कटोरी ले ली है इसमें एक चम्मच हम मैदा डालेंगे और इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसका एक घोल बना कर तयार करेंगे तो पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा जिससे इसमें गुठलिया ना बने और इसका एक हम पतला सा घोल बना कर तयार करेंगे बिल्कुल इस तरह का हमें इसका घोल बना कर तयार कर लेना है इसकी consistency इस तरह की होनी चाहिए अब हातों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और जो mixture बना कर रखा है इसमें से हम जितनी रोटियों के लिए लोई लेते हैं न उतनी बड़ी लोई ले लेंगे इसको इस तरह से गोल करेंगे और थोड़ा सा दबा देंगे जिससे ये टिक्की के shape में आ जाए किनारों से इसको चिकना कर लेंगे जिससे ये फटी-फटी बिलकुल भी ना लगे इसी तरह से सारी टिक्कियां मैंने बना कर तयार कर ली है अब जो गोल बना कर रखा था उसको एक बार चलाएंगे क्योंकि पानी उपर आ जाता है न और टिक्की को इस घोल में डाल देंगे जिससे इसमें एक अच्छी सी परत लग जाए तो उपर से भी इस तरह से घोल डाल दीजिएगा जिससे हर तरब से इसमें घोल लग जाए और जो ब्रेड क्रम्स बचा कर रखा था उसको अब हम इस्तेमाल करेंगे इसमें अच्छे से इसकी कोटिंग करेंगे घुमाते हुए जिससे ये अच्छे से चिपक जाए तो घोल को पतला ही रखिएगा जिससे ये आराम से चिपक जाएगा इसमें और इस तरह से दबाते हुए हम इसमें ब्रेड क्रम्स लगा देंगे जिससे नास्ता बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा बनेगा, अब एक साइट तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था, गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और एक एक करके इस नास्ते को डालते जाएंगे, ये बहुत ही टेश्टी लगता है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है, तो जब भी आप अगर इस तरह का एक बार नास्ता बना कर खा लेंगे न, तो बाजार के क्या समोसे, क्या कचवडी और क्या पकोडी, सारे नास्ते को आप भूल कर इसी नास्ते को बार बार बनाना चाहेंगे, ये इतना टेश्टी लगत है, और बहुत ही जटपट से बनकर तयार हो जाता है, अगर आपके पास पहले से उबले हुए आलू रखे हैं, तो बिलकुल भी देर नहीं लगती है, और इसको दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लेंगे, जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाएं, तो दोस्तों कैसी लग र अपनी फैमली और फ्रेंड्स में इसको शेयर जरूर से कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पर नई हैं, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर से करिएगा, जिससे मैं जो भी नई रैस्पी लाओं, वो सबसे पहले आप तक पहुँचें, और बेल आइकन गो भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें, तो चलिए मिलते हैं एक और ऐसी ही टेस्टी और नई रैस्पी के साथ,